सात दिन हो गए संसद में कोई काम नहीं हो रहा। हालांकि वैसे भी बहुत ज़्यादा कोई काम होता नहीं है वहाँ पर, क्योंकि पिछले कुछ सालों से हम देख रहे हैं तो किसी न किसी विषय पे गतिरोध जो है वो बना रहता है। सरकार किसी खास मुद्दे पर कुछ नहीं बोलना चाहती, माइक बंद कर दिए जाते हैं, लोगों को बोलने नहीं दिया जाता है, बहुत सारी चीज़ें ये हो रही हैं। अब सात दिन से जो चल रहा है उसमें ये हो रहा है कि कांग्रेस कह रही है कि आप अदानी पे बयान दो, वो जो घोटाले हैं हो रहे हैं उस पर बयान दो, कुछ बोलो। वो कुछ नहीं बोल रहे, बल्कि उल्टा जो बोल रहा है उनका माइक भी बंद कर दे रहे हैं। इसी के बीच में जो है उन्होंने मेहुल चौकसी का वो रेड कॉर्नर वाला जो नोटिस था वो भी ख़त्म कर दिया। मतलब सही बात है कि जब सारे कॉर्नर जब काले हैं तो फिर एक ही कॉर्नर रेड क्यों रहे। सही है ना कि सब काले ही कारनामे, मतलब सारे जो कॉर्नर है वो काले ही रहने दो, रेड कॉर्नर जो नोटिस है वो ख़त्म कर दिया उन्होंने। चलो ठीक है। तो मसला ये है कि जो सत्ता पक्ष है वो बीजेपी जो है वो कह रही है कि भाई Rahul_Gandhi आप माफ़ी मांगो, क्योंकि आपने विदेश में जाके तमाम सच्चाइयाँ, मतलब तमाम वो बातें कह दी जो घर में ही रहनी चाहिए, घर की बातें बाहर नहीं बताना चाहिए। सही बात है। बहुत पुरानी एक कहानी हमने पढ़ी थी जो तर्क का तूफान नाम की एक जो संग्रह है, उसमें यशपाल की एक कहानी थी जिस कहानी का नाम था पर्दा। वो कहानी आप भी पढ़ सकते हैं, पर्दा नाम की। वो मुस्लिम परिवार की एक कहानी है जिसमें उनके जो पुरानी उनकी बहुत अच्छी स्थितियां थी उसको ढके रहने के लिए वो एक पर्दा लगाए रहते हैं, और अभी वर्तमान की जो इनकी स्थिति रहती है वो बहुत ही बुरी हो जाती है, आर्थिक हालत बहुत ख़राब रहती है, लेकिन सामने एक पर्दा लगाए रहते हैं, बाहर के लोगों को लगता है कि अंदर सब कुछ अच्छा है। तो ये कहानी आप पढ़ेंगे तो आपको पूरी सच्चाई समझ में आ जाएगी। तो कुछ ऐसा ही है। वैसे एक बात है कि भाई घर की बातें बाहर नहीं जानी चाहिए, ये बहुत पहले से कहा जाता है। यहाँ चाहे कितनी बुराइयाँ हों, कितनी भी दिक्कत हो, लेकिन बाहर जाके ये बताओ मत। मतलब ऐसा है कि सच मत बोलो। मतलब ये है कि जैसा हम बाहर जाके कुछ भी बोलाते हैं, जो यहाँ करते हैं, जो यहाँ बोलते हैं वो नहीं होता, वहाँ कुछ और बोलाते हैं, यहाँ कुछ और बोलते हैं। जैसे Modi जी करते हैं ना कि यहाँ पे राम राम करते हैं, बाहर जाके बुद्ध बोलाते हैं। तो वैसा ही आपको भी करना चाहिए, वो ये बात कह रहे हैं। और सही बात भी है कि भाई Rahul_Gandhi ने तो ये गलत किया क्योंकि बाहर जाके उन्होंने ये बात कह दी। अब उन्होंने शायद वो फिल्म का वो गाना नहीं सुना होगा जिसमें वो नायक कह रहा है कि हम पे इल्ज़ाम ये है कि चोर को क्यों चोर कहा, क्यों सही बात कही, काहे ना कुछ और कहा, इसका बदला ये मिला, उल्टी छुरी हम पे चली। ये गाना आपने भी सुना होगा, तो ये गाना अगर नहीं सुना है तो सुन लीजिएगा कि इस टाइप की उसमें बात ये है। तो सही है कि ढकना जो है वो चाहती है जो सरकार है कि भले ही महंगाई हो, बेरोजगारी हो, तमाम चीज़ें हो, लेकिन उसको ऊपर से ढक दो ऐसे तो वो ठीक रहता है, क्योंकि वो दिखना नहीं चाहिए। बाहर मत बोलो, हाँ है, आप झेलते रहो, परेशान रहो, कोई दिक्कत नहीं है, बाहर मत बोलो। आ, ऐसा ही कुछ अभी अगर देखिए बाहर के जब मेहमान देश में आते हैं तो फिर उनको खूब सजावट करके मस्त सुंदर दिखाया जाता है, भले ही सड़कें अंदर से नीचे से ख़राब हो, अंदर की जो गलियां हो वो बुरी हालत में हो, पानी ना मिल रहा हो, सब कुछ, लेकिन खूबसूरत। अभी हाल ही में नागपुर में बड़ा सुंदर सजा दिया गया पूरे नागपुर को, ऐसा जैसे दुल्हन हो नागपुर, बड़ा खूबसूरत, खूब चमकीली लाइटें और तमाम चीज़ें। एक रात दो तीन रातों में ऐसा हो गया जैसा लग रहा था जैसे कि ये हम नागपुर नहीं कहीं बीजिंग वीजिंग में घूम रहे हों, तो इतना सुंदर सजा दिया। तो दो करोड़ दो सौ करोड़ समथिंग कुछ ऐसा खर्च हो गया, लेकिन ठीक है भाई, बाहर के लोग आए तो उनको सुंदर दिखना चाहिए, भले ही हम साल भर गड्ढों में चलें या गड्ढों में सड़क हो, सड़क में गड्ढे हों, जो भी है, तो भले ही पानी भरता हो, पूरा आधे से ज़्यादा नागपुर बारिश में डूब जाता हो, लेकिन बाहर के लोग आए तो उनको ये सब नहीं बताना चाहिए। उनको बताने से क्या होता है कि बदनामी होती है, तो बदनामी नहीं होना चाहिए, भले ही जो भी स्थितियाँ हों। तो बात ऐसी है कि नहीं बोलना चाहिए बाहर जाके, भले मतलब दोगली बात कहनी चाहिए, मतलब यह है कि आप भी दोगले हो जाओ, ऐसा वो Modi जी कह रहे हैं कि भाई आप क्यों वही बात यहाँ कह रहे हो, वही बात वहाँ भी कह रहे हो, भले ही आप विपक्ष में हो लेकिन जो बात यहाँ कह रहे हो वो वहाँ मत कहो, भले ही वो खुद कहते रहे हो पहले, ठीक है पुरानी बात है, पहले वो उन्होंने कहा कि मैं पैदा क्यों हुआ यहाँ पे, या इससे शर्म आती है पैदा होने पर, बहुत सारी बातें वो बोले, लेकिन वो पुरानी बातें हैं। अब आप मत बोलो, वो बोल सकते हैं, वो तो बड़े लोग तो वो बोल सकते हैं, आप नहीं बोला, खैर ठीक है वैसे भी। लेकिन बीजेपी की एक बात है कि यार परेशान क्यों हो रहे हो, Rahul_Gandhi ने बोला है ना, और Rahul_Gandhi का कद तो वैसे ही छोटा मानते हो आप, वैसे भी कोई बड़ा भारी वो पप्पू आपने एक लंबे समय तक उसको बोल रखा, तो क्या पप्पू से अब वो बड़ा हो गया क्या? तो अब आप इतनी ज़्यादा उसकी चिंता कर रहे हो कि उसका माफ़ी मांगना इतना इम्पोर्टेंट हो गया कि आप सात दिन से गतिरोध चल रहा है, संसद में काम नहीं हो रहा है। भाई काम कुछ करो ना। ऐसा होगा कि लंबे समय तक आप गतिरोध चलते रख रखोगे और दोनों मिलके जो है आखिरी में कुछ फटाफट फटाफट जो है अपने काम के, अपनी पसंद के, अपने हिसाब के सारे बिल वो आप दोनों मिलके जो है उसको पास कर लोगे और बाकी तो जनता जो है वो उसके हाथ में मतलब भाई यानी ये ठेंगा आ जाएगा। तो ये स्थितियाँ जो हैं वो आम लोगों के समझ में जब बहुत जल्दी नहीं आती है, बहुत लंबा समय लगता है उनको कि भाई इतनी बात समझ में आने, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं पाँच पाँच छः, कई लोगों को तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल बाद समझ में आता है कि जो आप गड़बड़ कर रहे थे, जो भी चीज़ें कर रहे थे, जो खूबसूरत लग रही थी शुरुआत में, वो वास्तव में क्या थी। तो अब अगर आपके लिए Rahul_Gandhi इम्पोर्टेंट नहीं है तो छोड़ो न, जान दो, वो कुछ भी बोल के आए उससे फ़र्क क्या पड़ता है। लेकिन वैसा नहीं है। Modi जी को क्या है, दूसरा नेता नहीं चाहिए ना, इसलिए वो Rahul_Gandhi को थोड़ा बड़ा करना चाहते हैं। और बीजेपी जो है वो बड़ा करके बड़े करेगी ना, तभी तो कोई कंपटीशन, जिससे कंपटीशन ही ना हो उससे ज़बरदस्ती कंपटीशन बनाया जाए, ताकि जो है एक डमी कंपटीशन कहते हैं ना कि जैसे चुनाव में एक डमी कैंडिडेट उतार दिया जाता है, उस टाइप का डमी कंपटीशन उन्होंने एक बना के रखा है ताकि Rahul_Gandhi Rahul_Gandhi करते रहे और पब्लिक को जो है वो ऐसा ही उसका टाइम पास होता रहे और बाकी जो दूसरे नेता हैं वो उभर ना सके। तो मतलब कुल मिला के दो कांग्रेस बीजेपी कांग्रेस बीजेपी दोनों के बीच में ये खेल चलता रहे। अब आपके जब तक समझ में आएगा तब तक बहुत टाइम हो जाएगा। और खैर अभी आपको भी जो है, अभी तो आप जो खूबसूरत लाइटिंग्स है उसको देखो, आ, उसमें बल्कि घूमने में जितने भी खर्च कर सकते हो करो, सुंदर सुंदर कुछ दिनों तक के लिए भले ही सही, लेकिन सुंदर सुंदर जो चीज़ें यहाँ पे दिखाई जा रही है वो देखो, मज़ा आ रहा है, उसमें मज़ा लेते रहना चाहिए, मज़ा में ही ज़िंदगी है, है ना।